भारत माता की नम्मा सबका साथ सबका विकास मंत्रदा स्फूर्ति यादा भगवान बस्वेशर अवरीगे नमस्कार गळू बेडगाविया कुंदा मत्तू बेडगाविया जानरा पत्त प्रिती एडू मरिय लागदासी बेडगाविया नन्ना बंदू पहिनियर गे नमस्कार गळू बेडगाविया की जनता का प्यार और आशिदवाद अतुनिया है ये प्यार ये आशिदवाद पाकर हम सब को आपकी सेवा के लिए हमें दिन रात मेहनत करने की प्रेणा मिलती है आपक्या ये आशिर्वाद हमारे लिए प्रेणा शक्ती बन जाता है बेडगावि की धर्ति पराना किसी तीर्थ यात्रा से कम नहीं होता ये कित्तूर की रानी चन्नम्मा और करांती वीर संगोली रायाना की भूमी है देश आज मी इन्हे वीरता और गुलामी के विरूत आवाज उठाने के लिए याद करता है साथियों आज की लड़ाई हो या फिर उसके बार भारत का नव निर्मार बेडगावि की महत्वप्ण भूमी का हमेशा रही है आज कल हमारे देश में करनाटका में स्टार्ट अप्स की खुब चर्चा होती है लेकिन एक तरफ से देखे तो बेडगावि में तो सो साल पहले ही स्टार्ट अप्स की शुरुवाद हो गई थी सो साल पहले मैं आपको याद कराने आया हूँ बाबु राव पुसालकर जी ने सो साल पहले यहाँ एक छोटी सी यूनिट की स्थापित के सापना की थी तब से बेडगावी अनेक तरफ की इंडिस्ट्री के लिए इतना बड़ा बेज बन गया है बेडगावी की इसी भूमिकाने डबल इंजिन सरकार इस दस्षक में और ससक्त करना चाहती है भाईयों और बहनों आज जिन प्रोजेक्स का लोकारपणों और सिलान्यास किया गया है उनसे बेडगावी के विकास में नई गती आएगी सेक्डो करोर रुपिय के प्रोजेक्स कनेक्टिविटी से जुड़े हैं पानी की व्यवस्ता से जुड़े हुए हैं आप सभी को इन सारी विकास की योजनाओं के लिए इस छेत्र की प्रगति का एक मजबूत गती देने के इस अवसर पर मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ आज बेडगावी से पूरे हिंदुस्तान को भी बेड़ स्वगाद मिली है हिंदुस्तान के हर किसानों को आज करनाटरका से जोड़ा है बेडगावी से जोड़ा है आज यहां से पी-म किसान सम्मा निधी की एक और किस्त भेजी गई है सिर्फ एक ही बटन दबाकर एक ही क्लिक पर देश के करोडों किसानों के बैंक खाते में सोला हजार करोड रुपिये पहुँचे है यहां जो मेरे रायतु बंदु है न वो अपना मोबाइल देखें को तो मेसेज आ गया होगा दुनिया के लोगों को भी अजूबा होता है और इतनी बड़ी रकाम सोला हजार करोड रुपिया पल भर में और कोई बिचोलिया नहीं कोई कटकी कंपनी नहीं कोई करप्शन नहीं सीधा सीधा किसान के खाते में अगर कॉंग्रेस के राज होता तो प्रदान मंत्री कहते थे कॉंग्रेस के केक रुपिया भेटते हैं पंदरा पैसा पहुंचता है अगर आज उन्होंने सोला हजार करोड का सोचा होता तो आप सोचिए बारा तेरा हजार करोड रुपिया कहीं गयव हो गया होता लेकिन ये मोदी की सरकार है पाई पाई आपकी है आपके लिए है मैं करनाट का सहीध पुरे देश के किसान भाई बेहनों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ होली के त्योहार के पहले मेरे किसानों को ये होली की भी शुब कामनाए है भाई और बहनों आज का बदलता हुआ भारत हर बंचित को वरियता देते हुए एक के बाद एक विकास के काम कर रहा है हमारे देश में दसकों तक छोटे किसानों को भी नजर अंदाज किया गया था भारत में असी पचासी प्रतीवचत छोटे किसान है अब यही छोटे किसान भाजपा सरकार की प्राथपिक्ता में है पी एम किसान सम्मान निजिके माज़म से अब तक देश के छोटे किसानों के बैंक खातों में करीब करीब ढाई लाख करोड रुपिये जमा कराए जा चुके हैं आप बोलेंगे कितने किये हैं डाई लाख करोड कितने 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 डाई लाख करोड रुपिया किसानों के बैंक खातों में जमा हुए इसमें भी पच्चास हजार करोड रुपिये से ज़्यादा पैसे हमारी जो माताई बैने किसानी के करती हैं उनके खाते में जमा हुए है ये पैसे किसानों की छोटी छोटी जरुरतों को पुरा कर रहे है इन खर्चों के लिए अब उन्हें किसी दूसरे के सामने हाथ नहीं फैलाना पड़ता ब्याज खाव लोगों के शरण नहीं जाना पड़ता बहुत उंचा ब्याज देखर के रुपिये नहीं लेने पड़ते साथियों साल 2014 के बाद से देश लगातार क्रिशी में एक सार्थक बनलाव की तरफ बढ़ रहा है भाजपा सरकार में हम क्रिशी को आदूनिक्ता से जोड रहे हैं क्रिशी को भविश्य के लिए तैयार कर रहे हैं साल 2014 में जब देश ने हमें सेवा करने का आउसर दिया तो भारत का क्रिशी के लिए बजट ये आकणा याद रखोगे आप लोग याद रखोगे जरा जोड से तो बोलिए याद रखोगे देखे जब हम आये थे 2014 में सेवा के लिए आपने मोका दिया था तब भारत का क्रिशी बजट 25,000 करोड रुपिय था कितना कितना इस वार्थ हमारा क्रिशी बजट एक लाग 25,000 करोड रुपिय से ज़्यादा है यानि पांच गुना ज़्यादा बड़ोत्री हुई है ये दिखाता है कि बीजेपी सरकार किसानों को मदद करने के लिए कितनी गंबीर है कितनी सक्रिय है हमने टेक्नोलोजी पर बल दिया जिसका लाग भी किसानों को हो रहा है आप कल्पना कर सकते हैं अगर जनदन बैंक खाते ना होते मोबाइल कनेक्शन न बढ़ता आधार न होता तो क्या ये सब संभव होता क्या हमारी सरकार जादा से जादा किसानों को किसान क्रेडिट कार से भी जोड रही है कोशिच यही है कि किसानों के पास बैंक से मदद पाने की सुविदा लगातार रहे हमेशा रहे साथियों इस वर्ष का बज़े हमारी खेती की आज की स्थिती के साथ साथ बविश की जरूरतों को भी एड्रेस करता है आज की जरूरत बंडारन की है स्टोरेज की है क्रिशी में आने वाली लागत को कम करने की है छोटे किसानों को संगठित करने की है इसलिए बज़ेट में सेंकडो नई बंडारन सुविदाय बनाने पर बल दिया गया है इसके साथ साथ सहकरिता के स्थर पर विस्तार करके उसका पर हमने अभुद्पुर्वा फोकस किया है प्राकृति खेती को प्रमोट करने के लिए भी अनेक कदम उठाये गए हैं प्राकृति खेती से किसान की लागत में बहुत कमी आने वाली है नेच्रल खेती में किसानों को सबसे बड़ी समस्या खाद और कितना सक बनाने में आती है अब इसमें किसानों को मदद करने के लिए हजारों सहायता केंद्र बनाए जाएंगे किसान की लागत बढाने में केमिकल फर्टिलाइजर की भूमी का अधीक होती है अब हमने किसानों के लिए पी-एन प्रणाम योजना शुरू की है इसके माध्यम से केमिकल फर्टिलाइजर का प्रवक कम करने वाले राज्यों को केंद्र से अतिरिक्त मदद मिलेगी भाईयों और बहनों हम देश की कृशी को बविश्की चुनोतियों को देखते विए हमारी पूरी किसानी ग्रामिन अर्थ बवस्ता इसमें नए प्रान लाने के लिए हम करतनिश्चे यह बल दे रहे हैं क्लाइमेट चेंज के कारण कितनी समझ से आ रही है यह हमारा किसाना जनुभव कर रहा है इसलिए अब हमें अपनी पुरानी परंपराओं की ताकत को फिर से याद करना होगा हमारा मोटा अनाच और मैं तो देख रहा था मोटे अनाच की सुन्दरता भी कितनी अच्छी है हमारा मोटा अनाच हर मौसम हर परिस्तित्य को जेलने में सक्चम है और ये सुपरफूर है मोटा अनाच सुपरफूर है ये अधिक पोशक भी होता है इसलिए इस वर्ष के बजेट में हमने मोटे अनाच को स्री अन्न के रुप में नई पहचान दी है और करना टका तो स्री अन्न के मामले में दुनिया का एक बड़ा केंद्र और ससक्त केंद्र है यहां तो स्री अन्न को पहले से ही स्री धानने कहा जाता है अनेक प्रकार के स्री अन्न यहां का किसान उगाता है करना टका की बीजेपी सरकार हमारे मुख्यमंत्री जी के नेत्रुत्व में इसके लिए किसानों को मदद भी देती है मुझे याद है कि रैता बंदू यदुरप्पा जी ने सृरी अन्न को प्रोसान देरे के लिए यहाँ कितना बड़ा अभियान चलाया था अब हमें इस स्री अन्न को पुरी दुनिया में पहुँचाना है स्री अन्न को उगाने में लागद भी कम है और पानी भी कम लगता है इसलिए ये छोटे किसानों को डबल बेनिफिट देने वाला है साथियों इस छेत्र में गन्ने की पैदावर खुब होती है भाजपा सरकार ने हमेशा गन्ना किसानों के हितों को सर्वों पर ही रखा है इस साल के बज़ेट में भी गन्ना किसानों से जुड़ा एक अहम फैसला लिया गया है सुगर कोपरेटिव द्वारा दोजार सोला सत्रा के पहले के गए पेमेंट पर टैक्स में छूट दी गई है और इससे सुगर कोपरेटिव के उपर जो दस हजार करोड रुपिय का बहुत था जो यूपिय सरकार उनके सर पे डाल के गई थी उन दस हजार करोड रुपिय का फाइदा ये मेरी सुगर कोपरेटिव को होने वाला है आप सभी को ये भी पता है कि हमारी सरकार इथेनौल के उत्पादन पर कितना जोर दे रही है इथेनौल का उत्पादन बढ़ने से गन्ना किसानों की आई भी बढ़ रही है बीते नव वर्षों में पैट्रोल में इथेनौल की ब्लेंडिंग को बढ़ा कर देड़ प्रतिशत से दस प्रतिशत किया जा चुका है अब सरकार पैट्रोल में बीस प्रतिशत इथेनौल ब्लेंडिंग का लग लेकर चल रही है जितना ही देश इत्पिशा में आगे बढ़ेगा उतना ही हमारे गन्ना किसानों को भी फाइदा होगा भाई और बहनों खेती हो इंडस्ट्री हो तूरिजम हो बहतर सिक्षा हो बहतर स्वास्त हो इस सब कोछ अच्छी कनेक्टिविटी से और ससकत होते हैं इसलिए बीते वर्सों में हम करनाटका की कनेक्टिविटी पर बहुत अधिक फोकस कर रहे हैं 2014 से पहले के पांच वर्सों में करनाटका में रेलिवे का बजट कुल मिलाकर 4000 करोड रुपिय था जबकि इस वर्स करनाटका में रेलिवे के लिए 7500 करोड रुपिय रखे गए हैं इस वक्त करनाटका में रेलिवे के लगबक 45,000 करोड रुपिय के प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है आप सोच सकते हैं कि इसके करनाटका में कितने लोगों को रोजगार मिल रहा है बेड़ गावी का आदूनिक रेलिवे स्टेशन देखकर हर किसी को अस्षरे भी होता है हर किसी को गर्ब भी होता है इस आदूनिक रेलिवे स्टेशन से यहां सुविदाय तो अधिक हुई है रेलिवे को लेकर भी स्वाज भी बढ़ रहा है ऐसे शांदार स्टेशन पहले लोग विदेशों में ही देखते थे अब भारत में भी ऐसे स्टेशन बन रहे है करनाटका के अनेक स्टेशनों का रेलिवे स्टेशनों का ऐसे ही आदूनिक अवतार में सामने लाया जा रहा है लोग दाग गाड़ प्रभा लाइन की डबलिंग से अब सफर तेज होगा और सुरक्षित होगा इसी प्रकार जिन नई रेल लाइनों पर आज काम सुरू हुआ है वे भी इस ठेत्र में रेल नेटवर्क को ससक्त करेगी बेड़गा भी तो एजुकेशन, हेल्थ और टुरिजम के लियाद से एक बड़ा सेंटर है, ऐसे में अच्छी रेल कनेक्टिविटी से इन सेक्टर्स को भी लाब होगा भाई और बैनों, बाजपा की डबल इंजिन सरकार तेज विकास की गारंटी है डबल इंजिन सरकार कैसे काम करती है इसका उदाराण जल जीवन मिशन है साल 2019 तक करनाटका के गावों में सिर्फ 25 प्रतिशत परिवारों के पास घर में नल से पानी के लिए कनेक्शन था आज करनाटका में नल से जल की कवरेट डबल इंजिन सरकार के कारां हमारे मुख्यमंत्री जी के सक्रिय प्रयास होके कारां आज कवरेट 60 प्रतिशत से अधिक हो चुकी है यहाँ बेड़गावी के भी 2 लाग से भी कम घरों में नल से जल आता था आज ये संख्या साड़े चार लाग पर पार कर चुकी है हमारी गाउं की बेहनों को पानी के लिए बटकना न पड़े सिर्फ इसी के लिए ही इस बज़ेट में साथ हजार करोर रुपे दिये गए है भावी और बेनों बीजेपी सरकार समाच के हर उस छोटे से छोटे वर्क को ससक्त करने में जुटी है जिसकी पहले की सरकारों ने सूध नहीं ली थी बेड़गावी तो कारीगरों हस्त सिल्फियों का शहर रहा है ये तो वेनुग्राम यानि बास के गाउं के रुप में मश्यूर रहा है आप याद कीजिए पहले की सरकारों ने लंबे समय तक मास की कटाई पर रोक लगा दी थी हमने कानून बढ़ला और मास की खेती और व्यापार के रास्ते खोल दी है इसका बहुत मड़ा लाब मास का काम करने वाले कलाकारों को हुआ है मास के अलावा यहाँ दूसरे क्राप का काम भी खूब होता है इस वर्ष के बजट में पहली बार ऐसे साथियों के लिए हम पी-म विश्व कर्मा योधना लेकर आये है इस योधना से ऐसे सभी साथियों को हर प्रकार की मदद दी जाएगी साथियों आज जब मैं बेड़गा भी आया हूँ तो एक और विशे पर अपनी बात रखना जरूर चाहूंगा मैं अपको याद दिलाना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस किस तरह करना टका से नफरत करती है करना टका के नेताओं का पान कॉंग्रेस की पुरानी संस्कृति का हिस्सा है जिस किसी से भी कॉंग्रेस के परिवार विशेश को दिक्कत होने लगती है उसकी कॉंग्रेस में बेजज़ती शुरू कर दी जाती है इत्याज गवा है कि कॉंग्रेस परिवार के आगे एस निजलिंग गपा और विरेंदर पाटिल जी जैसे नेताओं का अपमान कैसा किया गया था हर करना टक के लोग जानते हैं अब एक पर फिर कॉंग्रेस का एक विशेश परिवार के आगे करना टका के एक और नेता का अपमान किया गया है साथियों इसी धर्दी के संतान पचास वर्ष जिनका सौंसद ये कार्यकाल रहा है ऐसे श्रिवान मलिक अर्जुन खरगे जी का मैं बहुत सम्मान करता हूँ उन्होंने जन्ता की सेवा में अपने से जो कुछ भी हुआ करने का प्रयास किया है लेकिन उस दिन मैं देखकर बहुत दुखी हो गया जब कॉंग्रेस का अभी अधिवेशन चल रहा था च्छतिश गड़ में उस कारकम में सबसे बड़ी आयू के व्यक्ति राजनिती में सबसे सीनियर वहाँ पर खरगे जी मौझूद थे और वो उस पार्टी के द्धर्ट से दूप थी जो भी सब खड़े थे उन सब को दूप लगना बहुत वाबाविक था लेकिन दूप में वो छत्री का सवभाग्यर कॉंग्रेस के सबसे बड़ी आयूवाले सबसे सीनियर कॉंग्रेस के प्रमूक खरगे जी कोई नसिब नहीं हुआ बगल में किसी और के लिए चाहता लगा लगा था ये बताता है कहने को तो खरगे जी कॉंग्रेस अद्यक्ष है लेकिन कॉंग्रेस में जीतर उनके साथ बरताव होता है वो देखकर पुरी दुनिया देख भी रही है और समझ भी रही है कि रिमोट कंट्रोल किसके हाथ में है परिवारवाद के इसी संकंजे में आज देश की अनेक पार्टिया जकड़ी हुई है इसी सिकंजे से हमें देश को मुक्त कराना है इसलिए कॉंग्रेस जैसे दलो से करनाट के लोगों को भी सतर करहना है और ये कॉंग्रेस के लोग इतने निरास हो गए है अब तो वो सोते हैं जब तक मोधी जिंदा है उनकी दाल गलने वाली नहीं है और इसलिए सारह आतकर करे रहे है मर्जा मोधी, बर्जा बोधी नारे बोल रहे हैं मर्जा मोधी कुछ लोग कबर खोने ने बीजी हो गए है वो कह रहे हैं मोधी तेरी कबर खु़बेगी मोदी तेरी कपर खु़ेगी लेकिन देश कह रहा है मोदी तेरा कमल खिलेगा साथियो जब सची नियत के साथ काम होता है तब सही विकास होता है डबल इंजिन सरकार की नियत भी सची है और विकास की निष्ठा भी पक्की है इसलिए हमें इस विश्वास को बनाय रखना है करना टका के देश के विकास को गती देने के लिए हमें यूही आगे बढ़ना है सबका प्राया से ही हम देश को विक्सित बनाने के सपने को पूरा कर पाएंगे और मैं आच यहां कारकम में थोड़ा देर से पहुचा हेलिकॉप्टर से पूरे रास्ते बर बेड़ गाउने जो स्वांगत किया है जो आशिरवाद दिये है माताएं बेहने बुजूर बच्चे अबूत पुर्वत रश्य था मैं बेड़ गावी के करना टका के इस प्यार के लिए सर जुका करके उनको प्रणाम करता हूँ सर जुका करके उनका धन्यवाद करता हूँ आज की मेरी करना टका की आत्रा भी विशेथ है क्यों ग्याद सुबे में शिमोगा में था और वहाँ पर एरपोर्ट करनाटगा की जनता को सुप्रत करने का मुझे सभवागे बिला लेकिन साथ साथ हमारे वरिष्ट नेता ये दुरजप्रा जी का जन्मदीन की शुब कामनाए देने का भी मोका मिला और शिवो मोगासी यहां आया तो आप सब ने तो कमाली कर दिया ये प्यार ये आशिरवाद मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं बेड़ गावी के मेरे प्यारे भाईयो बहनो करनाटगा के मेरे प्यारे भाईयो बहनो मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं ये आप जो मुझे प्यार दे रहे ने आप जो हम सब को आशिरवाद दे रहे ना मैं इसे ब्याज समेत लोटाओंगा और करनाटगा का विकास करके लोटाओंगा बेड़ गावी का विकास करके लोटाओंगा फिर एक मार आपको बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद